Hello everyone, welcome back to Pharmacy India. तो मेरे पीछे आप जो है इस टॉपिक को देखकर ही समझ गए होंगे कि आज हम कौन सा क्वेश्चन लेने वाले हैं, यानी कि कौन सा क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं। तो आज जो हम क्वेश्चन डिस्कस करेंगे वो होने वाला है हमारा NCL PHARMACIST 2020। 2020 में जो NCL PHARMACIST में क्वेश्चन पूछा गया था उसी को हम डिस्कस करने वाले हैं। और आज जो मैं आपके सामने ये क्वेश्चन डिस्कस करूंगा ये हमने लिया है Pharmacy India की न्यूली लॉन्च्ड बुक में से, जो कि है मिशन pharmacist। इसके अंदर आपको प्रीवियस 30 इयर्स के क्वेश्चन पेपर्स आपको इसके अंदर मिल जाएंगे, जो कि हैं अप टू डेट, मतलब कि 2023 में अभी तक जितने भी हमारे pharmacist के एग्जाम्स हो चुके हैं उन सभी के क्वेश्चन पेपर्स आपको इसके अंदर मिल जाएंगे पिछले 30 साल से लेकर के अभी तक के। तो चलिए जो क्वेश्चन है हमारा वो क्या है उसके बारे में हम बात करते हैं। तो जो क्वेश्चन है वो है SCHIZOPHRENIA is treated by. जो SCHIZOPHRENIA एक कंडीशन होती है हमारी, उसको हम किस चीज से ठीक कर सकते हैं, और जो ऑप्शंस हैं वो हैं एंटी डिप्रेसेंट एजेंट्स या फिर एंटी साइकोटिक एजेंट्स या फिर एंटी एपिलेप्टिक एजेंट्स या फिर मूड स्टेबलाइजर्स। तो इन चारों ऑप्शंस में से कौन सा ऑप्शन करेक्ट है जिसको हम SCHIZOPHRENIA कंडीशन को ठीक कर सकते हैं? और जो करेक्ट आंसर है वो है option B, anti psychotic agents. मतलब कि जो SCHIZOPHRENIA कंडीशन होती है ये हमारी एक साइकियाट्रिक प्रॉब्लम होती है जिसको हम ट्रीट कर सकते हैं एंटी साइकोटिक ड्रग्स को देकर के। तो चलिए बात करते हैं इसके एक्सप्लेनेशन की कि इसका एक्सप्लेनेशन क्या कहता है। तो जो SCHIZOPHRENIA होती है, अब इसको हम क्या कह सकते हैं, एक साइकोटिक डिसऑर्डर है, ठीक है, मतलब कि हमारा दिमागी संतुलन जब ठीक नहीं रहता है तब ये कंडीशन होती है जिसमें हम कह सकते हैं कि सीवियरली इंपेयर्ड हो जाता है। मतलब कि एक इंसान जिसको भी SCHIZOPHRENIA कंडीशन होती है, ये साइकोटिक डिसऑर्डर होता है, वो ना तो ठीक से सोच पाता है, अपने इमोशंस पे भी कंट्रोल नहीं कर पाता है, और साथ ही साथ उसका बिहेवियर, जो उसका व्यवहार है, वो भी बदल जाता है। साथ ही साथ में जो SCHIZOPHRENIA के पेशेंट्स होते हैं वो इतने सक्षम नहीं होते, वो इतने कैपेबल नहीं होते हैं कि वो अपनी सेंसरी स्टिमुलस को भी क्या कर सके, कंट्रोल कर सके या फिल्टर कर सके। साथ ही साथ होता क्या है, जो भी एक परसेप्शन ऑफ साउंड्स है, मतलब कि जो भी चीजें वो सुनते हैं या जो कलर्स उन्हें दिखाई देते हैं या जो दूसरे अदर फीचर्स हैं हमारी सराउंडिंग्स में, वो उनको अपने अनुसार ही देखते हैं, उन पे भी उनका कोई बस नहीं होता। ये सब चीजें उनके लिए चेंज हो जाती हैं। तो जो ये आज हमने क्वेश्चन डिस्कस किया जो कि आया था हमारा NCL PHARMACIST में 2020 में, ये क्वेश्चन लिया हमने मिशन pharmacist से, जिसके अंदर आपको पिछले 30 साल के सारे क्वेश्चन पेपर्स मिल जाएंगे अप टू डेट, मतलब कि जो 2023 में अभी तक pharmacist के एग्जाम्स हो चुके हैं। इसकी फर्दर डिटेल्स के लिए आप हमें फॉलो कर सकते हैं टेलीग्राम पे, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। साथ ही साथ आप डाउनलोड कर लीजिए Pharmacy India mobile app from the Google Play Store, वहां पे भी आपको सारी संपूर्ण जानकारी मिल जाएगी। तो इसी तरीके से मेहनत करते रहिए, अच्छे से पढ़ाई करते रहिए, क्योंकि डरने की है क्या बात जब Pharmacy India है आपके साथ।